नमश्कार दोस्तो आप सबी का मेरे यूट्यूब शान में हारदिक स्वागत है दोस्तो हर किसी में कोई न कोई खुबी होती है इसके चलते वे दूसरों से अलग पहचान बनाने में कामियाब होते हैं जोतिष रास्तर के अनुसार हम पर अपनी राशी के साथ जनम तरीक का भी गहरा अजर पड़ता है साथ ही इससे व्यक्ति की पसंद, नापसंद वा आने वाले जीवन के बारे में पता लगाया जा सकते हैं आज हम आपको किसी भी महीने की साथ, सोला, पच्चिस तरीक में जनमे लोगों के बारे में बता रहे हैं इनका सबका मुल्यांग साथ माना जाता है चलिए जानते हैं इसके बारे में जी हाँ दोस्तों आज हमारी खास वीडियो है जानिए कैसे होती हैं मुल्यांग साथ वाली लड़किया तो दोस्तों चलिए जानते हैं समाज में मिलता है मान सम्मान जो तिशास्त के अनुसा ये लड़कियां बेहत तेज जिमाकी होती हैं ऐसे में ये जीवन में एक बहतरी मुकाम हासल करती हैं इनकी काबलियत के चलते इने समाज में खूब मान सम्मान मिलता है सवतंत्र ख्यालो वाली तरीक साथ में जन्मी लड़किया सवतंत्र ख्यालो वाली होती हैं ये जिन्दगी में किसी बंदिश में रहने की जगा खुल कर लाइफ जीना पसंद करती हैं धार्मिक ये लड़किया कुछ गरत लगने पर चुप नहीं रह पाती। ऐसे में ये पश्टा वा आत्म विश्वा से सामने वाले से बात करती हैं। जहां तक खुद की बात हो उस मामले में तरीक सात में जनमे लड़किया रहस में होती हैं। इनके चेहरे को देख कर कोई भी असानी से पता नहीं लगा सकता है कि इनके दिल और दिमाग में क्या चल रहा है। इसके लावा इनकी रहस से जूड़ी बातें हर किसी को बेहत दिलचस्प लगती हैं। सपनों की दुनिया में रहने वाली तरीक सात में जनमी लड़किया मन मोजी होने से सपनों की दुनियों में रहना पसंद करती है। ऐसे यह अपने हिसाब से लाइफ को पूरी तरह से इनजॉई करती हैं। किस्मत के मामले में लगी, समाज में इन लड़कियों को खूब मान मिलता है, वहीं ये लड़किया किस्मत के मामले में भी लखी मानी जाती हैं, का जा सकता है कि ये लड़कियां अपनी जिन्दगी में हर चीज को जल्दी से हासिल करने के बाद खूब इंजॉय करती हैं, में अपने इस नेचर से जल्दी ही, ये सामने वाले से गुल मिल जाते हैं, दूर की सोच रखने वाली, इन सब के लावा, ये लड़कियां हमेशा दूर की सोच रखने वाली होती हैं, ये आगे का सोच कर ही तो ये थी हमारी आज की खास वेडियो, मैं उमीद करती हूँ आपको ये जानकारी फायदे मन लगी होगी आपको ये जानकारी फायदे मन लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ज़्यादा लोगों तक इस जानकारी के बारे में जूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ तिल देन टेक केर एंड थेंक्स वर वाचिंग